Hello everyone, welcome to my channel cooking in desi swag. आज मैं आपके साथ ब्रेकफास्ट रेसिपी शेयर कर रही हूँ, Sindhi pyaz ki Koki, सिंधी ओनियन कोकी। तो ये जो कोकी है इसे आप ट्रैवलिंग में भी लेके जा सकते हो। हमारे यहाँ अक्सर ये ब्रेकफास्ट में बनाया जाता है, ट्वाइस इन अ वीक, और दो बार तो बनता ही बनता है। साथ में हम ट्रैवलिंग में भी इसे पक्का लेके जाते हैं। आप इसे अचार के साथ खा सकते हो, इसे चाय के साथ सर्व कर सकते हो, इसे दही के साथ सर्व कर सकते हो। हमारे यहाँ कई बार दूध के साथ भी सर्व किया जाता है और इसे आलू की भुजिया जैसे आलू फ्राई के साथ भी सर्व करते हैं। तो ये बहुत ही स्पेशल सिंधी की कोकी है। तो आज मैं आपको दो तरीके से बताऊंगी इसे कैसे बनाया जाता है। तो इससे इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने आटा ले लिया है। सबसे पहले हमें जीरा डालना है। जीरा बहुत इंपॉर्टेंट होता है कोकी के लिए। फिर इसमें मैंने काली मिर्च पाउडर डाली है। इसके बाद मैंने अजवाइन को ले लिया है, हाथ से थोड़ा रब कर लिया है, फिर इसमें मिक्स कर दिया है। और फिर लाल मिर्च पाउडर भी इसमें डालना है मुझे। और इस इन इसके बाद जो भी मैंने कटी हुई सब्जियां रखी थी, जैसे कि हरी मिर्च, धनिया पत्ते और प्याज को, प्याज मैंने दो छोटे वाले लिए हैं और प्याज की कोकी है तो प्याज थोड़ा एक्स्ट्रा होना चाहिए, तो मैंने तो दो ही प्याज डाले हैं, बाद में मैंने एक और प्याज चॉप करके डाला है। तो प्याज पे आपको बहुत ध्यान देना है कि बहुत पतला कटा हुआ होना चाहिए। अगर आप मोटे मोटे प्याज काटोगे ना, ये कोकी में से निकल निकल के बाहर आती जाएगी जब आप इसे सेकोगे। तो प्याज बिल्कुल आप आराम से बैठ के इसको एकदम पतला पतला काटिएगा। और फिर मैंने इसमें नमक डाला है। उसके बाद देसी घी डालना है इसमें। देसी घी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें जो घी पड़ता है ना, बहुत अच्छी क्वांटिटी में पड़ता है। तो मैंने सात चम्मच घी इसमें डाला है। इन केस आपके पास घी ना हो तो आप रिफाइंड यूज़ कर सकते हो, बट मेन हमारे यहाँ घी डलता है। और रिफाइंड अगर आप यूज़ कर रहे हो, घी नहीं है आपके पास, तो थोड़ी सी मलाई भी डाल दीजिएगा, तो आपका थोड़ा एडजस्ट हो जाएगा। और उसके बाद फिर मैंने बाकी मैंने आपको बताया था मैं एक और प्याज ऐड कर रही हूँ, तो तीन छोटे प्याज मैंने एकदम पतले पतले काट के डाले हैं और इसे अच्छे से मिला लेना है। इसका जो आटा गूँथा जाता है वो हार्ड गूँथा जाता है और इसको रोटी की तरह सॉफ्ट नहीं गूँथना है। और इसको आटा गूँथने के बाद इसको रेस्ट करने के लिए नहीं रखना है हमें, हमें तुरंत इसे बनाना है, क्योंकि जो ये प्याज है ना वो अपना पानी छोड़ता है, ज़्यादा नहीं छोड़ेगा, कोई टेंशन की बात नहीं है। जो हार्ड आटा होगा ना वो सॉफ्ट बन जाएगा, बस इतना ही डिफरेंस है। और फिर जो ये, तो अगर आप जल्दी इसे बना लोगे तो फिर एकदम क्रिस्पी बनेगी ये कोकी।
और पानी पे ध्यान देना है आपको कि आपको एक साथ बहुत सारा पानी नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके डालिए और गूंथते जाइए। और इसे रफली गूंथना है, इसे एकदम चिकना करके नहीं गूंथना है। जितना रफली आप गूंथोगे उतनी कोकी आपकी बहुत अच्छी बनेगी। तो आप देख सकते हो बस मैंने हल्का सा पानी यूज़ किया है और इसके बाद बस आटे को समेट लिया है बस। और मैंने फिर इसको स्टार्ट कर लिया बनाने के लिए। तुरंत बनाने से क्या हुआ कि जो प्याज है ना उसमें क्रंच आएगा और क्रिस्प बनेगी। तो सबसे पहले मैं इक्वल पोर्शन में बांट लेती हूँ उसके। टोटल छः लोइयाँ बनी है, तो इतने आटे से छः कोकी बन जाएगी। और कोकी के लिए जो आप लोगे लोई तो वो थोड़ी बड़ी बड़ी लेनी होती है, क्योंकि कोकी हमेशा मोटी बनती है और तो उसके लिए आपको बड़ी बड़ी लोई लेनी है। तो आज मैं आपको जो बताने जा रही हूँ, मैं आपको दो तरीके से कोकी बता रही हूँ, एक सिंगल और एक डबल। सिंगल में क्या होता है, बस एक बार बेला जाता है, और डबल में क्या होता है, दो बार बेला जाता है। सबसे पहले आपको क्या करना है, हल्का सा बिल्कुल बेलना है इसको और इसके बाद गरम गरम तवे में घी लगाते जाना है। आपको अंदर मोइन में भी घी डालना है और बाहर से भी आपको घी डालना है। इसको सेकेंगे उस वक्त भी आपको घी यूज़ करना है और इसको हल्का सा ब्राउन होने तक इसे सेकना है। दोनों तरफ आपको गोल्डन ब्राउन कर लेना है। इससे क्या होगा, आपकी कोकी और क्रिस्पी बनेगी। अब आप देख सकते हो थोड़ी सी कैसे मैंने सेक ली है। अब इसे फिर हमें दोबारा बेलना है, लेकिन इसे ज़्यादा नहीं बेलना है, इसे मोटी रखनी है, ठीक है। इसमें बिल्कुल भी जो डबल वाली कोकी होती है दो बार सेकी जाती है, उसमें आटा नहीं हम लोग यूज़ करते हैं बेलने वक्त। अगर इन केस आपके साथ ऐसा हो रहा है आप नहीं बेल पा रहे हो तो आप हल्का सा आटा यूज़ कर लीजिएगा। इसमें ज़्यादा आटा नहीं यूज़ किया जाता है बेलने वक्त। अब इसे अच्छे से देसी घी लगा लगा के आप इसे सेक लें। अगर आप ज़्यादा घी खाना नहीं पसंद करते हो तो फिर आप नॉन स्टिक पैन में भी कम घी लगा के सेक सकते हो। पहले हमारे घरों में ये रोज़ बनती थी कोकी। जब हम छोटे थे तो हम रोज़ कोकी खाते थे, बट आज हम लोग घी ऑयल ज़्यादा अवॉइड कर रहे हैं, तो फिर इसीलिए हमारे यहाँ ये once in a week, twice in a week बनती है घर में, बट बनती ज़रूर है। कोकी काफ़ी तरह से बनाई जाती है, हमारे यहाँ तो काफ़ी तरह से कोकी बनाई जाती है। तो हर घर में आप जाओगे तो एक नई तरीके से नया पैटर्न होता है, लोगों का तरीका होता है बनाने का।
अब मैं आपको सिंगल वाली कोकी बताऊंगी। सिंगल मीन्स आपको एक बार में ही बेल लेना है इसे। तो आपको मैंने जो पोर्शन रखा था एक उठा लिया, उसमें से लोई उठा ली और उसके बाद हल्का सा आटा दोनों तरफ से हल्का हल्का सा डाल दिया है और उसके बाद बिल्कुल इसे मोटी बेल लेनी है। और आप देख सकते हो मैंने बेल दी है इसको। अब इसे भी घी लगा के अच्छे से सेक लेना है। पर्सनली मैं क्या करती हूँ, मैं दो बार सेकती हूँ। मुझे दो बार सेकी हुई कोकी पसंद है। कई लोग सिर्फ सिंगल बनाते हैं, एक बार में ही बेल के और सेक लेते हैं इसे। आप भी एक बार ट्राई कीजिएगा दोनों तरीके से, तो आपको पता चलेगा कि क्या डिफरेंस है दोनों में। दोनों के टेस्ट में काफ़ी डिफरेंस आता है। अगर आप इस तरह से सेकोगे, सिंगल एक बार में बेल लोगे और डबल बेलोगे, दोनों में काफ़ी अंतर है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो प्याज वाली कोकी, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। आपके घर में किस तरीके से कोकी बनाई जाती है आप मेरे साथ शेयर कीजिएगा। अगर इसी तरह से बनाई जाती है तब भी आप मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। Thank you for watching my video. Bye bye. फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Take care.